फैलो दोस्तो इस चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं नरेंदर तो आज वीवो ने इंडिया में अपना वीवो S1 प्रो लॉंच कर दिया है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं आज मैं आपसे इसी फोन के बारे में बात करने वाला हूँ तो दोस्तो जैसा कि आप सबको पता ही वीवो की जो S-Series है में ली स्टाइल के लिए माने जाती है तो इस टाइम उन्होंने वीवो S1 प्रो लॉंच कर दिया है सबसे पहले बात करूँ डिस्प्ले के बारे में इसमें आपको 6.38 इंच की FHD PLUS की एक सूपर एमूले डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और इसमें आपको in display fingerprint scanner भी मिलता है और सामने आपको एक notch मिल रही है जिसमें आपको 32 megapixel का front facing camera मिलता है F2.0 aperture के साथ बैक में आप देख सकते हैं इसका design में ली style है तो कितना अच्छा है यह में लिए आपको 3 colors में मिलता है black, blue, white और जो यह blue color है super बहुत मस्त लग रहा है और पीछे आपको यह rectangular और diamond shapes combination वाला camera बहुत अच्छा लग रहा है आप यह देखी सकते हैं और नीचे आपको Vivo की branding मिल जाती है right side में आपको power unlock button मिलता है red color में और नीचे आपको USB C port देखने को मिल रहा है, microphone है और speaker गिल भी मिल जाती है इसमें आपको snap dragon का 665 processor मिलता है जो की decent सा processor है और इसमें आपको 8 GB और 128 GB की storage मिलती है यह इंडिया में एक ही variant से launch हुआ है अगर gaming की बात करूँ तो इसमें आपको decent सी gaming मिलेगी आप कोई भी game S49 या PUBG HD में अराम से कह सकते हैं आपको कोई कमी नहीं आएगी और इसमें आपको Vivo का fun touch OS मिलता है 9.2 जो की Android 9 Pipe पर बेज़ आ है बाकि देखते हैं इसमें Android 10 कब आता है Vivo कब इसको push करेगा बैटरी के बारे में बात करूँ तो इसमें आपको 4500 mH की बैटरी मिलती है और इसमें उनोंने अपना dual engine fast charger भी दिया 18 vote का जो इसको एक गंटे में 70% तक charge कर देता है इसके camera के बारे में बात करूँ diamond shape जो camera है जिसमें आपको 48 megapixel का primary sensor मिलता है 1.8 aperture के साथ और 8 megapixel का ultra wide है 2 megapixel का macro lens भी मिलता है और 2 megapixel का depth sensor के लिए जिससे आप portrait shorts ले सकते हैं बहुत अच्छे अच्छे और इसकी pricing की बात करूँ अब last में तो इस phone को इसमें एक ही variant में launch हो है 8GB 128GB जिसकी price है 19,990 बे 20,000 में आपको snap during a 665 मिलता है यह वही processor है जो आपको vivo U20 में मिल रहा है कितना price gap है processor के मामले में vivo थोड़ा पीछे रहा गया बाकी phone overall बहुत अच्छ है आप बताइए आपका कैसा लगा यह phone तो बस यही थी कुछ कहानी vivo S1 Pro की तो जाते जाते वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को subscribe कर दीजिए मैं आपसे मिलता हूँ अपने और अच्छी वीडियो में